टाइम हो रहा है दस ए एम। आज हम डेली की तरह फिर स्लॉट मारने जा रहे हैं। चलते हैं अमेज़ॉन स्टेशन, पिक करते हैं वहाँ से ऑर्डर, फिर देखते हैं कहाँ के स्लॉट है। आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, मैं Dr.Jugadu आप सभी का स्वागत करता हूं इस वीडियो में। तो आज मुझे मिले हैं तीन ऑर्डर, लोकेशन है गाजियाबाद की। आज हम जाएंगे तीन लोकेशन पे, यानी तीन कस्टमर के पास। देखते हैं क्या होने वाला है, मज़ा तो आएगा ही, Jaha Ham Hai Waha Fun है। तो चलो चलते हैं। पहले ऑर्डर काफ़ी दूर है, तेरह चौदह किलोमीटर है, और बैग में लोड ज़्यादा हो गया है। तीन ही ऑर्डर है, लेकिन देखो बैग कैसे भरा पड़ा है। ये यार लॉकडाउन में लोग करें भी तो क्या करें, घर में रहते रहते खाते ही हैं और राशन मंगाते हैं। तो कोई बात नहीं, चलो चलते हैं। ये अभी मैं जहाँ से जा रहा हूँ ये है सेक्टर तिरसठ में बसा हुआ छिजारसी, पुराना छिजारसी। आप राइट साइड में देखेंगे सेक्टर छिजारसी दिखेगा, ये आपको पूरा सेक्टर छिजारसी है। यहाँ से ऊपर चढ़ते ही नेशनल हाईवे आ जाता है एन एच ट्वेंटी फोर, जो कि पहले बहुत कबाड़ था, अब तो एक नंबर हो गया है। तो हम एन एच ट्वेंटी फोर पे चढ़ के सीधे पहले लोकेशन पे जाएंगे। चलते चलते मैं आपको एक तड़कती भड़कती न्यूज़ बता दूं। कल बीते शाम Disha Patani और tiger Shroff को मुंबई पुलिस के द्वारा एफआईआर दर्ज कर दिया गया है। वो क्यों किया गया है? क्योंकि वो गेड़ी मार रहे थे, घूम रहे थे बांद्रा बस स्टेशन के आसपास। एक बार तो ठीक है, उन्हें दूसरी बार में रोका गया था। गाड़ी से गेड़ियाँ मार रहे हैं, हद है मतलब लॉकडाउन में। हालांकि इन्हें गिरफ्तार नहीं किया गया, इनके आधार कार्ड चेक करके सिर्फ इनके ऊपर एफआईआर किया गया है। क्योंकि ये एक्टर्स हैं, लोगों के चहीते हैं, काफ़ी लोग इन्हें प्यार करते हैं, लेकिन मुंबई पुलिस ने इन्हें नहीं छोड़ा। मुंबई पुलिस ने भी मज़े ले लिए और ट्वीट कर दिया। और ये मज़ेदार ट्वीट आपके स्क्रीन पे दिख रही है। बेसिकली इस ट्वीट में ये बोला गया है, सिंपल शब्दों में, मलंग होकर सड़कों पे ना घूमें और फालतू की हीरोपंती ना दिखाएं। कोरोना काल है, घर पे रहें और स्वस्थ रहें, सेफ रहें, लेकिन घर में ही रहें। बाय the way, ये न्यूज़ सुन के तो जग्गू दादा के दिल से निकला होगा।
आपकी आंख।
सीरियसली मुझे एक बात सूझी, ये लोग इतने अमीर हैं, इनके बंगलो होते हैं, इतने बड़े-बड़े घर होते हैं, तो लॉकडाउन में ये उसमें आराम से घूम फिर सकते हैं या जो भी मौज मस्ती करना चाहे कर सकते हैं। इनके बड़े-बड़े पार्क होते हैं, खेल सकते हैं। फिर भी ये लोग बाहर निकलते हैं, तो उन लोगों का क्या जो एक रूम में इस टाइम बंद हैं, जिनका एक ही रूम में छः लोग रह रहे हैं, और ऐसे बाहर नहीं जा सकते। कैसे यार, क्या सिचुएशन होती होगी उनकी। मैं, हम भी पूरी पाँच लोग रहते हैं भाई, एक रूम में दिक्कत तो होती है, फिर भी एडजस्ट करना पड़ता है। आप भी बताइए, आपकी लाइफ कैसी चल रही है इस लॉकडाउन में? मैंने तो भैया ये अमेज़ोन ज्वाइन कर लिया है, अब एक स्लॉट मारता हूँ, दिमाग फ्रेश हो जाता है, बाहर थोड़ा देख लेता हूँ, सेवा भी हो जाती है और स्लॉट मार के घर चला जाता हूँ मस्त। लेकिन ये सोचने वाला टॉपिक है कि वो इतने अमीर होके बाहर घूम रहे हैं, उन्हें क्या ज़रूरत पड़ेगी बाहर घूमने की। तो एक छोटा परिवार क्या करता होगा एक रूम में रह के, वो तो बोर हो जाता होगा, फ्रस्ट्रेट हो जाता होगा। पता नहीं यार, मैं तो बहुत होता हूँ। आप कमेंट में बताइए आप होते हैं कि नहीं होते हैं। इसी के साथ हम पहले ऑर्डर पे पहुंचने वाले हैं और ज़्यादा दूर नहीं है लोकेशन, आठ सौ मीटर दिखा रहा है। तो हम पहले अपना ऑर्डर दे लेते हैं, फिर देखते हैं। ये ऑर्डर है गाज़ियाबाद के एक हॉस्पिटल का, जिसे कोविड सेंटर भी बना रखा है। तो देखते हैं क्या होता है कोविड सेंटर के हॉस्पिटल में। वैसे क्या इलाज ही होता होगा, लेकिन संभल के। ये है कोविड सेंटर हॉस्पिटल, लिखा तो नहीं है कहीं, लेकिन पता नहीं भैया, ऑर्डर दे देते हैं। वैसे ये कैंपस है, अभी मैं कैंपस में खड़ा हूँ, हॉस्पिटल पीछे की साइड है। ये निकल के ऐसे जाते हैं यहाँ से तो आगे जाके हॉस्पिटल पड़ता है। लेकिन यहाँ भी मैंने आते समय देखा काफ़ी लोग खड़े थे, पता नहीं क्यों खड़े हैं। ये गवर्नमेंट ने कैंपस अलॉट कर रखा है ये डॉक्टरों के लिए। एंबुलेंस भी लाइन से खड़ी हुई है, काफ़ी एंबुलेंस तो पंचर पड़ी है। भैया इस टाइम तो पंचर मत रखो, एंबुलेंस की सख्त ज़रूरत पड़ती है। ये देखो एंबुलेंस खड़ी है, पीछे एक एंबुलेंस पंचर खड़ी थी। यहाँ से जैसे ही बाहर निकलेंगे आप देखेंगे भीड़ सी दिखेगी आपको, मैंने आते समय देखा था। ये देखिए लेफ़्ट साइड में एक दो लोग दिख रहे हैं, राइट साइड में लाइन लगी हुई है, इतने सारे लोग हैं हॉस्पिटल में। चलो खैर, मैं निकला है वहाँ से ऑर्डर देके, पहला ऑर्डर हो गया है कंप्लीट। तो हम चलते हैं दूसरे ऑर्डर की ओर। दूसरा ऑर्डर पास में ही है, 1.2 किलोमीटर दिखा रहा है, तो ज़्यादा दिक्कत नहीं है, पहुंच जाएंगे। तो चलो, मुझे ये जल्दी से ऑर्डर दे के निकलना है क्योंकि मेरे पास आधे घंटे ही बचे हैं और मुझे एक ऑर्डर और पूरा करना है। तो मैं लोकेशन पे पहुंचने वाला हूँ, ऑर्डर देता हूँ और तुरंत निकलता हूँ। ऑर्डर दे दिया मैंने, अब मैं यहाँ से निकल चुका हूँ लास्ट लोकेशन के तरफ। लास्ट लोकेशन तीन चार किलोमीटर दूर है, तो चलते हैं और दे के आते हैं लास्ट लोकेशन पे।
यह जो आप देख रहे हैं इस पर खतरा लिखा हुआ है। खतरा तो ये खुद है, धुआं छोड़ता हुआ जा रहा था। तो चलो चलते हैं लास्ट वन लोकेशन के तरफ, जिस पे अभी मैं जा रहा हूँ। यह है राजनगर एक्सटेंशन। ये मेरठ जाता है सीधा road, और ये राजनगर एक्सटेंशन से दो तीन किलोमीटर दूर है। यहाँ पे फ्लैट्स ही फ्लैट्स हैं, सोसाइटियाँ भी हैं अच्छी अच्छी, और खेत भी देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। देखिए दोनों साइड फ्लैट ही फ्लैट है, और लोकेशन मेरी ज़्यादा दूर है नहीं, बस मैं पहुँचने ही वाला हूँ लोकेशन पे। ये जो आपको गेट दिख रहा है ये पहुँच गया, यही ये वाला गेट। तो यही मेरी लोकेशन थी। यहाँ पे मैंने एंट्री करा, करा ली। अंदर जा रहा हूँ टावर के पास। टावर के पास पहुँच गया हूँ। अब मुझे ढूंढना है टावर गार्ड को, क्योंकि वो मेरे को दिख नहीं रहा है। अच्छा, यहाँ बैठे भाई साहब कोने में छुप के। तो एंट्री करा ली। ये बोल रहे हैं कॉल कर दो कस्टमर को, वो नीचे ही आएंगे। मैं कस्टमर को कॉल कर देता हूँ, वो नीचे आके ऑर्डर ले जाएंगे। तो यहाँ हो गया मेरा ऑर्डर फिनिश। ये था मेरा लास्ट ऑर्डर। तो चलते हैं घर के तरफ। अब यहाँ से मुझे दिखा रहा है सिक्सटीन किलोमीटर। ये है सोसाइटी। सोसाइटी के अंदर थोड़ा लोकेशन ज़्यादा दिखाता है। ये हरी भरी सोसाइटी तो नहीं है, कंक्रीट वाली सोसाइटी दिख रही है, पेड़ है नहीं इस सोसाइटी में। बाहर निकलते ही शायद थोड़ा बहुत कम हो जाता है, ये हमेशा का है क्योंकि सोसाइटी के रोड्स ऐसे होते हैं अजीब गरीबों से। तो मैं बाहर आ चुका हूँ। क्या बात है गूगल बाबा, आज आपने सही सही दिखा दिया। अभी मेरे को दिखा रहा है फोर्टीन पॉइंट फाइव किलोमीटर स्टेशन। वैसे कहीं भी सोसाइटीज़ में रहता हूँ तो बाहर निकलते ही एक, एक डेढ़ किलोमीटर का अंतर पड़ जाता है, क्योंकि वो इधर उधर से दिखाते हैं गूगल बाबा, लेकिन आज सही दिखाया है। तो मैं पहले जाऊँगा स्टेशन, वहाँ करूँगा बैक सबमिट, नाम कटवाऊँगा, कुछ कैश है वो जमा करूँगा, क्योंकि यार लॉकडाउन में कैश लेना वो है नहीं, लेकिन कस्टमर के पास नहीं था, उनने कैश दिया है, कैश सबमिट करा के फिर मैं घर जाऊँगा। ये जो आप बीच में पिलर देख रहे हैं बनते हुए, ये है मेट्रो लाइन। ये शायद मेरठ तक जाएगी। अभी तो राजनगर एक्सटेंशन तक पिलर गड़ गए हैं। गाज़ियाबाद से जब मैं आ रहा था तो काफ़ी दूर मेट्रो बिछ चुकी थी। तो मेट्रो तो बनती रहेगी। I hope so आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें एंड शेयर भी कर दें। Thank you so much guys, thanks for watching, bye bye, take care, happy journey.